बॉनिंग ये वरीवन ये सेशन में आपन बवना रहो की वीगी में देटा टाइप कसा यूज केला जातो माक्चा दोन सुरेश पासवन आपन डेटा टाइप कसे स्पेसिफिक यूज केले जाता तेचे काई प्रोग्राम जोगे लोते जासके इंटीजर इंटीजर डेटा टाइप कुंती वैल्यू स्टोर करता होल नंबर लाइक यूर सब्जेक्ट माक्स लाइक 80, 90, 12, 30 अनी डबल डेटा टाइप कुंती वैल्यू स्टोर करता ता बेसिमल पॉंट लाइक यूर परसेंटेज 70.60, 60.50 आता इस टाइम आपने स्ट्रिंग माते का आसता की स्ट्रिंग डेटा टाइप बैसिकल डबल कोड्स मादे तुम्हें जी बहले दिलें रहूं लेसिकली character based जिये पन value आज ता था string रेट राइप मध एता पन characters जब double ports मदे दिले जाता ते बाद ते string मनुं consider के ले जाता पन character मदे तुम ही numerical value जरी दिले तरी थी as a string मनुं consider होते आता आपन कही स्रिंग बेस्ट प्रोग्राम बगना रौग, so let's get started, आपन इबेस एचिटर उपन करण ठोलेला चे, अता माया पहला आपना प्रोग्राम अचना रहे किया आता इंपले आपन नेम प्रिंट करना रौग, तो माइक्रो प्रिंट क्रेट करेला आपन सब नाउचे कीवर्ड भापर ला आता करला नाम दिवे आपन डेमो ओके तेचा साथी आपन कमेंट पन युद्ध के लिए प्रोग्राम पॉर प्रिंट यूवर नेग ओके आता आपन तेचा साथी वेरेबल डिकलेर करतो है दिवड वापरल तेचा नंतर नेम साथी आपन वेरेबल ला नेम घेतडला आज डेटा टाइप नेंग का आश्ण नारे स्ट्रिंग ओके आथा आप फर्स्ट आपन वेरेबल इमिशलाइजेशन करना रे वल्लु डिरिकली असाइन करतो है कुरुष्ण ओके नेम या वेरेबल मेले कुरुष्ण दाले तो सिंपले आपन ती प्रिंट कर या बाया जी आ नेम इज आपन रन करिया जब आपन कोड रन करतो है तो मेंसेज बोक्स बिसतो है तोसे समर्का है माइन नेम इस खृृष्ण ओके ला आथा फ़र्स्ट कोड मेदे आपन काही केला है एरिकली वेरेबल डेकलेर केला आ विरेबल डिकलर केला of which name नेम नावा चा तैचा डेटा टाइप का है string मग string मदे जबापन डेटा टाइप कंसिडर होतो तेवा तैचा मदे value double quotes मदे दिली जाते मग ती character based असेल के वा numbers असेल तो तेपसा कंसिडर होना रे string या data type मदे ही लक्षा डेटा टाइप मदे value double quotes मदे दिली जाते ओके आथा आपन दुसरा code करना रव runtime value असेन कशे करेचा सब demo 2 आपना code टेड़ी जाला आपन comment देली program path runtime string value runtime मा आथा आपन value यह ना रव टेटा साथी ना dim variable declare के ला as a string okay variable declare के ला टेचा data टाइप पन print के ला runtime साथी कोंता box बाप परला जातो input box enter your name okay and simply message box ला print करना my name is value कोशच जाना रे name नावा चे वेरिबल में दे okay print के लो के अथा code आपन run करूया okay input box अला enter your name I am giving Krishna okay जब में okay करते message box अला my name is Krishna okay अथा first form जाला आपन variable initialization second जाला by using runtime time अथा third करना रहा हो by using cell reference okay अथा सेल मादे आपन कशी value put up करूँ शक्तो sub demo 3 comment pass करूया comment print करूया print your name using cell reference okay deem name as a stream name equals to input box forward taking the runtime enter your name this time अपन जो okay enter your name okay आपन नेम वाले वाले वित लिये कुद्ती आता आपन कुँटे रंचुमा सेल मादे टाकना रो सेल मादे अथा सुपोज a5 मादे टाक लिया ओके ताची साथी कुँटी प्रोपर्टी बाप पर लिये रंच a5 dot dot value या सेल मादे कुँटी वाले जाना रे नेम नावाचे ओड का लिला है name नावाचे variable create जहला है ताची डेटा टाइप पाइ स्ट्रींग ताचा मादे जीपन वाले जाना रे ती स्ट्रींग डेटा टाइप चाशना रे name लापन at the run time वाले जाट इन्पूट बोक्स गेतला अन्नी range a5 या सेल मदे name या variable मदे जीपन वाले जाना रे ती कुट जाना रे range a5 मदे या सेल मदे अथा code run करूए ओके input बोक्स आला if I am giving Krishna ok मतलब a5 मदे आले a5 मदे कुँथी वाले वाले Krishna जो है आपन इते पास के लिए लिए ok तो आपन बगीत लाए कि how to use a string data type in VBA so that's for today thank you